कौए को श्राद्ध का अन्न क्यों खिलाया जा रहा है? बात त्रेतायुग की है, जब Shri Ram मंदाकिनी नदी के किनारे बैठकर sita के बालों में पुष्प लगाकर उनका श्रृंगार कर रहे थे। इंद्र का पुत्र जयंत कौआ बनकर आया और उसने sita के पैरों में चोंच मार दिया। वह Shri Ram का बल देखना चाहता था। sita के पैरों से खून निकलता देख Shri Ram ने पास पड़ा एक तिनका उठाया और मंत्र फूंककर उसे ब्रह्मास्त्र बना दिया और उसे कौए के पीछे छोड़ दिया। ब्रह्मास्त्र कौए के पीछे पड़ा गया। जयंत भागकर अपने पिता इंद्र के पास गया, लेकिन इंद्र ब्रह्मास्त्र से पीछा नहीं छुड़ा सके। Shri Ram से छल करने वाला मूर्ख जयंत भय और शोक से व्याकुल होकर सारे लोकों का चक्कर लगाता रहा। शिव और ब्रह्मा भी उसकी सहायता करने से मना कर देते हैं। अंत में नारद को उस पर दया आ जाती है और वह बोले, रामबाण से केवल Shri Ram ही बचा सकते हैं। जयंत Shri Ram के पास भयभीत होकर जाता है और उनके चरण पकड़कर क्षमा मांगता है। यद्यपि उस कौए का वध करना उचित था, लेकिन कृपालु Shri Ram ने उसकी एक आंख फोड़कर उसे जीवनदान दे दिया। इसके साथ कौए को आशीर्वाद मिला कि श्राद्ध पक्ष में कौए को खिलाया गया भोजन पूर्वजों को संतुष्ट करेगा। तभी से श्राद्ध पक्ष में कौए को श्राद्ध का भोजन कराया जाता है। Shri Ram का दर्शन अमोघ होता है, जो उनकी शरण स्वीकार कर लेता है और उनका दर्शन प्राप्त करता है, उसे कुछ ना कुछ आशीर्वाद जरूर मिलता है।